तो दोस्तों नमस्कार, Profit Guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आईआरसीटीसी में एक बड़ा सा अपडेट आया है, ठीक है, और साथ में बताना चाहूँगा कुछ टारगेट आया है और वो टारगेट प्राइस दोस्तों करेंट मार्केट के प्राइस के हिसाब से ना काफ़ी नीचे देखा जा रहा है। तो ये एक दोस्तों डरावना संकेत देखने को मिल रहा है। तो इससे क्या होगा, क्या इन्वेस्टर दोस्तों इससे एग्जिट कर दे, ठीक है, या फ्रेश एंट्री ले ले, या इसको होल्ड करके चले। मतलब परेशानी एक सामने आ जाती है ना जब सोच में सोचने पे इंसान ना मजबूत हो जाता है, ठीक है। तो वैसे ही है इन्वेस्टर के सामने भी जब परेशानी आ जाती है ना तो इन्वेस्टर सोचने पे मजबूर हो जाता है, फिर कुछ ना कुछ वो अपने पोर्टफोलियो में गलत कदम उठाता है, जिसके लिए मैं दोस्तों आप लोगों को ये अपडेट दे रहा हूँ आईआरसीटीसी के ऊपर। तो चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक ही चीज़ मैं बोलूँगा, अभी तक आपने चैनल को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करिए, क्योंकि डेली बेसिस पे आप लोगों के लिए इसी प्रकार का बेहतरीन अपडेट हम आप लोगों तक लाते रहते हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले आज का हम परफॉर्मेंस देख लेते हैं आईआरसीटीसी का क्या देखने को मिला है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो Indian railway catering and tourism corporation limited, लगभग दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो आठ सौ पंद्रह रुपये के आसपास ये क्लोज हुआ है, ठीक है, लगभग पंद्रह पॉइंट गिर के पौने दो परसेंट की गिरावट। प्रीवियस क्लोज थी आठ सौ उनतीस रुपये नब्बे पैसे, स्टॉक ओपन हुआ आठ सौ अठारह रुपये साठ पैसे, गैप डाउन ओपनिंग हुआ। देखिए जो था ना, जो नीचे का टारगेट का अपडेट आया उसके कारण प्रेशर में देखने को मिला। हाई लगाया मात्र वहां से दोस्तों आठ सौ चौबीस रुपये चालीस पैसे और लो लगाया आठ सौ तीन रुपये के आसपास का। उसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो करीबन दोस्तों सैंतालीस हज़ार, वो सॉरी, सैंतालीस लाख चालीस हज़ार क्वांटिटी का यहाँ पर वॉल्यूम देखने को मिला। साथ में देखिए बावन बिक का ही, बावन बिक का लो, बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत भर भर के रिटर्न दिया। एक, एक टाइम ये ऐसा स्टॉक बन चुका था कि इन्वेस्टर सुबह उठ रहा था, इसमें पैसा डाल रहा था, फिर दूसरे दिन सो के उठ रहा था, जब तक वो पैसा दो गुना तीन गुना था हो ही रहा था। क्यों? क्योंकि डेली बेसिस पे बहुत ज़ोरदार मूवमेंट। क्यों? क्योंकि थोड़ा सा मैनिपुलेट भी हो रहा था ये, ठीक है, सबसे बड़ी बात ये। उसके बाद मोनोपोली कंपनी है, ठीक है, तो सबकी नज़र थी, बड़े-बड़े इन्वेस्टर भी दोस्तों फोकस लगा के बैठे हुए थे। साथ में स्प्लिट का न्यूज़ भी आया हुआ था। कंपनी की फंडामेंटल कंडीशन दिन पे दिन काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होती जा रही थी। तो काफ़ी ज़्यादा दोस्तों पॉजिटिव न्यूज़ के कारण स्टॉक डेली बेसिस पे क्या हो रहा था, भागते जा रहा था, भागते जा रहा था। स्टॉक छः सवा छः, छः हज़ार तीन सौ रुपये के आसपास आ चुका था। जब इसमें प्रेशर आया तो दोस्तों एक क्रैश होना चालू हो गया। जब भी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा जो शेयर होल्डर थे, रिटेल इन्वेस्टर थे, उनको जो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा लॉस भी हुआ था और वो अभी भी अपने लॉस से उभर नहीं पाए हैं, ठीक है, क्योंकि उनकी पोजीशन अभी भी लॉस में देखने को मिल रही है। साथ में डिलीवरी पैटर्न देख सकते हो, अब इतना इंटरेस्टेड ज़्यादा कोई लेता नहीं है, ठीक है। अभी भी देखिए छत्तीस परसेंट के आसपास डिलीवरी, उस समय साठ परसेंट से ऊपर रोजाना आपको डिलीवरी पैटर्न देखने को मिलता था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर सत्रह लाख सत्रह हज़ार क्वान्टिटी डिलीवरी उठी है, एक नाम मात्र की। उसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप देखिए अपडेट आया हुआ है, ये ये अपडेट आया हुआ है क्या, ये सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट हो रहा है। 8 फरवरी को कंपनी क्या कर रही है, अपना फाइनेंशियल रिजल्ट शो कर रही है, ठीक है, साथ में अपना डिविडेंड दे रही है, ठीक है। तो ये हमारे लिए एक बहुत अच्छी बात है क्योंकि 1 तारीख को है बजट। क्या बजट में, बजट में दोस्तों पीएसयू कंपनी के लिए कुछ ना कुछ अपडेट आ रहा है क्या, ठीक है। पीयूसी के बाद दोस्तों कुछ रेलवे के ऊपर कुछ अपडेट आ रहा है क्या, या उससे पहले दोस्तों कुछ संकेत मिल रहे हैं क्या। तो मतलब एक फोकस करने वाला ये स्टॉक हो जाता है जिसके ऊपर दोस्तों एफआईआई भी तगड़ी तरीके से फोकस करेंगे, क्योंकि बजट के बाद दोस्तों कुछ ना कुछ ऐसे स्टॉक रहेंगे, कुछ ना कुछ ऐसे सेक्टर रहेंगे, ठीक है, जिन पे अभी से एफआईआई डीआईआई फोकस लगा के बैठ गए। अपडेट कुछ भी आता है दोस्तों, ठीक है, आराम से पैसा कमाने का मौका आपको मिलेगा। तो जरूर आप भी फोकस लगा के बैठिए, स्टडी करिए बजट के लिए, ठीक है। उसके साथ ही देखिए अब डिविडेंड मिलने जा रहा है, पहले भी कंपनी डिविडेंड दे चुकी है ढाई रुपये पर शेयर के हिसाब से, फिर पाँच रुपये पर शेयर के हिसाब से, तो इन दोनों में से कुछ भी हमें डिविडेंड मिल सकता है, ठीक है, या थोड़ा बढ़ के मिल सकता है, क्योंकि कंपनी की जो फंडामेंटल कंडीशन है अभी और हमें बढ़ते देखने को मिल रही है। खैर उसको हम भी देखेंगे अभी और कि किस प्रकार से बढ़ते देखने को हमें मिल रही है। चलिए अब जो सेलिंग प्रेशर वाला टारगेट आया है हम वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पर सेल का यहाँ पर टारगेट आया था IRCTC के ऊपर अभी दो दिन पहले, लगभग दोस्तों सात सौ अट्ठावन रुपये के आसपास का यहाँ पर क्या है टारगेट दिया है आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने। अब ये क्यों दिया है दोस्तों, क्या बजट के ऊपर, बजट में इन कंपनियों के ऊपर कुछ गलत अपडेट आने वाला है पीएसयू कंपनियों के ऊपर या रेलवे कंपनियों के ऊपर, जिसके कारण ये से-, सेलिंग प्रेशर दिया। अब आपको पता है कि आईसीआईसीआई जो डायरेक्ट है, ठीक है, वो कित-, कितना बड़ा ब्रोकरिंग फर्म है, एक बैंकिंग ब्रोकरिंग फर्म है, ठीक है, आपको पता ही होना है। और उसके बाद आप देख सकते हो इतना बड़ा टारगेट दिया, तो कुछ ना कुछ एनालिसिस करके उसने टारगेट दिया होगा। तो ये सबसे बड़ा परेशानी का कारण अभी रिटेल इन्वेस्टर का बना हुआ है। अब यहाँ पर उनको सोचने पे मजबूर कर दिया है कि वो एग्जिट करे, ठीक है, या होल्ड करे या फ्रेश एंट्री ले। अब आप खुद ही समझ सकते हो। अब ये टारगेट को देख के आपको अगर इन तीनों में से कुछ भी करना है आप कर सकते हो, क्योंकि पैसा आपका, इन्वेस्टमेंट आपका है, ठीक है। मेरी राय रहेगी ना तो दोस्तों आप ये करके चल सकते हो, ठीक है, ये करके चल सकते हो, जो आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रह सकता है, ठीक है। उसके साथ आप इसको भी एक पॉइंट पकड़ सकते हो बजट के बाद, ठीक है, इसको पकड़ के चल सकते हो। और बाकी इसको तो दोस्तों बिल्कुल भी अपने पास मत आने दीजिए, ठीक है। तो आपका यहाँ पर माइंडसेट जो वो क्लियर हो गया होगा IRCTC के ऊपर। और उसके बाद ही हम थोड़ी सी फंडामेंटल कंडीशन कंपनी की ओर देखते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हो Indian railway catering and tourism corporation limited, ठीक है। आप देखिए पैंसठ हज़ार करोड़ की कंपनी ये बन चुकी है। और उसके साथ ही अगर आप देखेंगे तो कंपनी का रिटर्न ऑन एम्प्लॉय अभी साढ़े सोलह परसेंट में, रिटर्न ऑन इक्विटीज कर लगभग साढ़े छः, साढ़े ग्यारह परसेंट के आसपास है। उसके साथ ही आप देख सकते हो फेस वैल्यू दो रुपये हो चुकी है जो दस रुपये के आसपास थी।
अब देखिए सबसे बड़ी टेक्निकल रिसर्च है, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो कुछ डीएमए लगे हैं मेरे पास, 50 डीएमए और 200 डीएमए। 200 डीएमए ना ब्लैक रो है और 50 डीएमए की येलो रो है। तो ये दोस्तों काफ़ी पुराने समय से स्टॉक क्या हुआ है, इस डीएमए को तोड़ चुका है लगभग 26 नवंबर के आसपास, 26 नवंबर के आसपास। हाँ, यहाँ पर ये ऊपर आया था लेकिन फिर से इसको नीचे डाल दिया गया, फिर यहाँ आया था फिर से नीचे डाल दिया गया, फिर यहाँ आया था लगभग नौ सौ रुपये के लेवल के आसपास, फिर डाल दिया गया। तो ये सबसे बड़ा परेशानी का कारण हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है। उसके साथ ही बाकी तो आप लोगों को बहुत सारी चीज़ें पता है क्योंकि पीएसयू कंपनी है। अब पीएसयू कंपनी का क्या देखना पड़ता है हमें, सेल्स देखनी पड़ती है। देखिए सितंबर क्वार्टर में कंपनी ने 405 करोड़ की सेल्स की थी और लास्ट दिसंबर 2020 में लगभग 224 करोड़ की। अभी तो यहाँ पर कुछ भी नहीं है, ज़्यादा रिस्ट्रिक्शन भी नहीं लगे हुए हैं कि घूमने फिरने पे, मतलब टूर जो ट्रेवलर्स करता है, जो पैसेंजर रहता है, उन पे कि आप एक दिन में इतने पैसेंजर ही घूमेंगे, ये मतलब ट्रेन में सफ़र कर पाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं रिस्ट्रिक्शन लगा हुआ है। हाँ चल रहा है, बढ़िया व्यापार चल रहा है, बढ़िया बिजनेस चल रहा है। कंपनी ने और बहुत सारे बिजनेस भी ओपन कर लिए हैं, लाइक कैप्सूल वाला बिजनेस, ठीक है, और जहाज़ वाला, जहाज़ में सर्विस देने वाला, उसके साथ बहुत सारे बिजनेस यहाँ पर कंपनी ने ओपन कर लिए। तो दोस्तों इस क्वार्टर में तो एक अच्छा खासा कंपनी का सेल्स ग्रोथ हमें दिखना चाहिए। सेल्स ग्रोथ दिखेगा तो ये जो लगभग एक सौ उनसठ करोड़ के आसपास का जो प्रॉफिट है ये 200 करोड़ के ऊपर भी जाना चाहिए, जो हमारे लिए एक अच्छा और एक एक्टिव फोकस करने वाला मोमेंट रह सकता है। सालाना तौर पे भी आप परफॉर्मेंस देख सकते हो, ठीक है। सालाना तौर पे सबसे बड़ी कंडीशन ये बिगड़ी हुई है, ठीक है, कि अगर इस साल कंपनी का परफॉर्मेंस इसके ऊपर होना चाहिए, क्योंकि इस साल उतना अ, मतलब बिजनेस बंद नहीं हुआ जितना दोस्तों इस साल हमें देखने को मिला था, सॉरी इस साल, ठीक है, तो इसके ऊपर आना चाहिए 2022 का परफॉर्मेंस। अब यहाँ पर देखिए कंपनी का कहाँ पर प्रॉफिट था 513 करोड़ के आसपास, अब यहाँ पर कंपनी 190 करोड़ के आसपास ही प्रॉफिट निकाल पा रही है। तो ये काफ़ी परेशानी का दिक्कत देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो share holding pattern, share holding pattern में आप प्रमोटर्स अच्छा खासा स्टेक लेके बैठे हैं, एफ आई आई यहाँ तक बहुत अच्छा था, ठीक है, फिर यहाँ पर धीरे से कम किया, फिर कम किया, फिर यहाँ पर कम किया, और यहाँ ये देखिए ये एफ आई आई अभी क्या कर रहे हैं, स्टॉक में प्रेशर डाल रहे हैं, जिसके कारण आई सी आई सी डायरेक्ट की तरफ से भी क्या आया है, अपडेट आया है। अब डी I I को देखिए, यहाँ पर अच्छा खासा स्टेक बढ़ाया, ठीक है, उसके बाद देखिए यहाँ पर भी बढ़ाया, फिर यहाँ पर गिरा दिया, फिर यहाँ पर बहुत ही कम कर दिया। तो ये दोस्तों अनएक्सपेक्टेड मूवमेंट है। एक पीएसयू कंपनी है और जिसका दोस्तों मोनोपोली बिजनेस है, इसको कंपेयर करने वाली कंपनी मार्केट में कोई नहीं है, ना इसको कंपटीशन में देने वाली और ना कभी आएगी ज़िंदगी में। तो एक अकेला राजा, एक अकेली इंडस्ट्री का दोस्तों डेफिनेटली पूरा पैसा देके जाएगा हमें। अब आप खुद देख सकते हो S B I card, S B I card की कंडीशन बिगड़ी हुई है, लेकिन वो एक लीडिंग कंपनी नहीं है, उसको कंपटीशन देने वाली मार्केट में बहुत सारी कंपनी है, ठीक है, बहुत सारी कंपनी है, लेकिन वो एस बी I card है ना मार्केट में गलती से उसको लिस्ट करा दिया।
खैर वो तो गवर्नमेंट कंपनी, गवर्नमेंट का तो पैसा जुटाना पड़ता है, तो उसको मार्केट में लिस्ट करा दिया गया। बाकी कोई सी भी कंपनी मार्केट में लिस्ट नहीं है, उसकी इंडस्ट्री की वो एक, एक अकेलौती कंपनी है जिसमें कोई दोस्तों इन्वेस्टमेंट कर सकता है, लेकिन उसका बिजनेस उस प्रकार से चलता ही नहीं है तो उसको कोई नहीं पसंद करता, ठीक है। अभी देखिए कितना बेकार कंडीशन स्टॉक की बन चुकी है और रिटेल इन्वेस्टर की, ठीक है। लेकिन इस कंपनी की कंडीशन कितनी जोरदार है, ये उसकी इंडस्ट्री की अकेली कंपनी है, इसको कंपटीशन देने वाला कुछ नहीं है। अब एक बार एस बी आई कार्ड को देख लीजिए और इसको देख लीजिए, आपको पूरा समझ में आ जाएगा फंडा, ठीक है। तो मैं ये समझाने की आप लोगों को कोशिश कर रहा था कि अब यहाँ से आपका माइंडसेट क्लियर हो गया होगा, तो IRCTC पर लग के फोकस करिए, आपको बिल्कुल भी परेशानी नहीं आने वाली है, ठीक है। तो ये था IRCTC के ऊपर अपडेट, जो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, क्योंकि डेली बेसिस पे हम आप लोगों के लिए इसी प्रकार का बेहतरीन अपडेट लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।